नमस्कार, मैं हूं आपके साथ डिंपल शर्मा और फर्स्ट इंडिया का खास शो विधानसभा लेकर आप पहुंचे हैं हम makrana vidhansabha सीट पर। सफेद मार्बल के नाम से प्रसिद्ध ये नगरी, और बात कर ले इस वक्त मौजूदा स्थिति की, चुनावी स्थिति की। पिछले 20 सालों में एक बार कांग्रेस अपना गढ़ जीतने में कामयाब रही। पिछले 20 सालों में 3 बार भाजपा और एक बार 2008 में कांग्रेस आई। उससे पहले 1998 में कांग्रेस थी। यहाँ से मुद्दों पर बात करेंगे कि किन मुद्दों ने काम किया, टिकट पर घमासान त्रिकोणीय मुकाबला और इस बार चुनावी मैदान में जोर शोर से पार्टियां उतरेंगी, लेकिन जीत किसकी होगी जनता तय करेगी। लेकिन उन मुद्दों को जरा बात कर लेते हैं, उन मुद्दों पे जरा चर्चा कर लेते हैं जो मुद्दे जनता के हैं, जनता के हित में कौन सी पार्टी ने काम किया और कौन रहा विफल, उनको लेकर यहाँ चर्चा करेंगे। तो शुरुआत करते हैं।
बिल्कुल, नमस्कार, मैं तृप्ति गौतम। विधानसभा क्षेत्रों का लगातार दौरा हम कर रहे हैं, हर जगह की चुनावी गणित और चुनावी समीकरण जो है वो वहां बैठे दर्शकों को बता रहे हैं। इस जगह की अगर बात कर ले, पिछले 25 सालों की मैं बात कर लेती हूँ तो 98 में यहाँ पर कांग्रेस, उसके बाद में 2003 में भाजपा, उसके बाद 2008 में वापस कांग्रेस और उसके बाद में 2013 में भाजपा और उसके बाद 18 में वापस से भाजपा ने अपना जो कब्जा है वो कायम यहाँ पर रखा। कह सकते हैं एक बार बीजेपी एक बार कांग्रेस का जो पैटर्न है वो इस जगह पर भी 25 साल से हमें देखने को मिल रहा है। तो शुरुआत यहाँ से भाजपा से ही करना चाहेंगे, जानेंगे कि ऐसा कौन सा काम यहाँ पर भाजपा कर रही है जिसको लेकर वापस जनता जो है वो भरोसा भाजपा पर जता रही है। 13 में भी भाजपा, फिर 18 में भी भाजपा।
भारतीय जनता पार्टी ने जो प्रधानमंत्री आवास योजना जो थी, इस पर पूरे देश में और प्रदेश में सबसे ज़्यादा काम किया। makrana विधानसभा क्षेत्र में पीएम आवास को लेकर जो काम हुआ वो सबसे बड़ा एक भारतीय जनता पार्टी की एक गरीब दलित मजदूर किसान को काम देने की योजना थी, वो ये थी। कांग्रेस पार्टी ने प्रदेश स्तर पर उस योजना को रोककर पूरे पंचायत राज पर एक काम ये रोका। और दूसरा जो शौचालय की जो बड़ी योजना आई थी जिसमें देश इतने दिन से पिछड़ा हुआ था, उस योजना को भी कांग्रेस पार्टी ने जो केंद्र सरकार का एक अनुदान होता है 80% और 20% 25% राज्य सरकार का होता है, वो सारा अनुदान पिछले 5 सालों में रुका। उस गति को रोकने का काम इसने किया। और जो सबसे बड़ा दलित गरीब मजदूर और किसान और जो जिन लोगों के जो बेघर लोग थे उनको जो मकान आवास योजना थी, वो आवास योजना का काम भारतीय जनता पार्टी ने किया। और
चलिए आपके पास वापस लौटूंगी, लेकिन सवाल एक और यहाँ पर बनता है, भाजपा ने बहुत से काम यहाँ पर किए और इस जगह की माने तो भाजपा का अच्छा खासा यहाँ पर वर्चस्व अभी नजर आ रहा है क्योंकि लगातार 18 में जीती, और अगर 2023 में ऐसे कौन से काम है जिससे जनता से वोट की अपील करेंगे और जीत की जो हैट्रिक है वो पूरी करेंगे?
भाजपा एक अनुशासित पार्टी है, पहला। दूसरा, भाजपा हमेशा ही इस वर्चस्व रखा। यहाँ पर मुख्य रूप से जो भी शहर के कार्यक्रम है सब में भाजपा ने सफलता हासिल की है।
सबसे ज़्यादा विकास भाजपा ने किया। ग्रामीण क्षेत्रों में देखो, गांव शहर सब सड़क से जोड़े गए। ये प्रधानमंत्री जी की वो योजना थी, उसके पूर्ण रूप से लागू किया। आगामी चुनाव में भी संगठित होकर हम कार्य करेंगे ताकि हम वापस जीते।
चलिए यहाँ पर आम आदमी पार्टी भी इनसे जरा जान लेते हैं कि भाजपा ने तो अपनी रणनीति बता दी कि किस तरीके से वो इस मैदान में आगे बढ़ने वाले हैं और जीत की हैट्रिक की ओर कैसे बढ़ेंगे, कौन से ऐसे काम उन्होंने किए। आम आदमी पार्टी से जाने तो कौन से मुद्दे को लेकर आगे बढ़ने वाले हैं इस बार?
देखिए, मकराना एक सबसे बड़ा रेवेन्यू है। मकराना को जरूरत ही नहीं है इनकी कोई आवास योजना की। यहाँ पे अगर आज पूरा सिस्टम यहाँ होता, किशनगढ़ न जाके यहाँ होता, ये विधायक लोग जो भी बीजेपी से आए चाहे कांग्रेस से आए, वो लोग पूरा सिस्टम यहाँ रखते तो जरूरत ही नहीं थी किसी की। तो मैं तो यही चाहता हूँ, अगर आम आदमी पार्टी की सत्ता आएगी तो यहाँ के लोग बहुत बड़े मजबूत है। मकराना नागौर जिले का सबसे बड़ा रेवेन्यू एरिया है।
चलिए, तो डिम्पल कह सकते हैं इस जगह के बारे में अगर बात करें तो यहाँ का विकास कार्य कितना कुछ भाजपा ने करवाया है वो अभी हमने जाना और आगे भी जानेंगे कि किस तरीके से दो बार लगातार जो जनता है उन्होंने भाजपा पर भरोसा जताया। व्यक्ति विशेष पर चुनाव था, काम पर चुनाव था, नाम पर चुनाव था, ये भी यहाँ पर जानेंगे।
देखिए तृप्ति, बात हार जीत की और बात चुनावी समीकरण की, चुनावी मुद्दों की, तो उन चीजों को भी लेकर बात कर लेते हैं। वर्तमान विधायक यहाँ पर भाजपा से हैं, इससे पहले 2008 में कांग्रेस आई थी। क्या कारण रहा कि 13 और 18 में भाजपा ने बाजी मारी, कांग्रेस यहाँ पर विफल रही उसको हथियाने में?
देखिए, ऐसा है कि पिछले मानते हैं हम लोग कि पिछले 10 साल से यहाँ भाजपा के विधायक हैं और मैं उसमें सबसे पहले ये बताना चाहूँगा कि अभी राष्ट्र के मुद्दे चल रहे हैं, तो उसी राष्ट्र के मुद्दों पे जिस प्रकार हमारे केंद्र के नेताओं ने, भाजपा ने गुमराह करके और एक तरह से कहें कि मोदी जी के पीछे लोग जो जिस भावना से गए, उसी का नतीजा ये रहा कि पिछली 2 सीटें यहाँ से बीजेपी जीती है। जहाँ
तो दो बार ये लगातार हुआ सिर्फ इसी कारण से?
बिल्कुल इसी कारण से। बाकी आप स्थानीय बात करने आए हैं, देखिए नगर पालिका थी, नगर परिषद बनी। हमारी गच्छीपुरा ग्रामीण की बात करें, गच्छीपुरा उपतहसील बनी कांग्रेस के राज में। यहाँ सरकारी कॉलेज आया कांग्रेस के राज में, अभी बूढ़सू उपतहसील हुई कांग्रेस के राज में, यहाँ आईटीआई कॉलेज आई कांग्रेस के राज में। मैं तो यहाँ तक कहना चाहूँगा कि अगर कोई स्थायी विकास है वो केवल और केवल अभी आपको यहाँ रॉयल्टी और ई नीलामी की बात और सुनाई देगी। मकराना का कार्य मार्बल से चलता है, खानों से चलता है मैम, और उसकी ई नीलामी भाजपा ने 2025 तक कर दी थी कि 2025 को ई नीलामी वापस होगी।
चलिए, राज्य सरकार की योजनाएं काम करी यहाँ पर तो विकास हुआ। भाजपा के विधायक थे, एक चीज को लेकर यहाँ पर बातचीत करना चाहेंगे, सड़कों को लेकर, पानी बिजली को लेकर काम कैसा हुआ है यहाँ?
यहाँ मकराना की स्थिति देखो आप, अंदर जाके, अंदर शहर के अंदर जाओ आप। हम ये नहीं बोल रहे हैं कि ये पार्टी खराब है या इन्होंने काम नहीं करवाया, तो कम से कम मकराना की हालत तो देखो आप। यहाँ बोरावड़ रोड पे जाके देख लो, अभी बाहर जाके देखो कितने नेता आए अभी वहाँ मिट्टी डलवा दी, सड़क बनाई किसी ने।
चाहे काम, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि भाजपा ने काम नहीं करवाया, तो अंदर शहर की हालत देखो, आप शहर में जाके करो आप सर्वे।
चलिए, अगर मान लीजिए कि भाजपा ने काम नहीं करवाया, मौका कांग्रेस को 2008 में मिला था, उसके बाद दो बार लगातार, एक बार मौका 5 साल काफी होते हैं किसी का काम देखने के लिए, परफॉर्मेंस देखने के लिए। उसके बाद 2018 में भी भाजपा को मौका दिया। क्या जातीय समीकरण था, नाम पर चुनाव था, पार्टी पे चुनाव था, कारण क्या था?
देखिए, मकराना विधानसभा जो क्षेत्र है ये शुरू से ही कांग्रेस का गढ़ रहा हुआ है और ये विफलता है कि लगातार ये दो बार हार रही है। हमारे हिसाब से तो पार्टी विशेष नहीं आ रही है, कोई व्यक्ति विशेष आ रहा है यहाँ पे। और पार्टी को भी ये बात समझनी चाहिए कि बार बार अगर जो हार रहा है तो उसको टिकट रिपीट ना करे। और रही बात विकास की, तो कागज़ों में विकास है यहाँ पे और भ्रष्टाचार बहुत है।
कागजों में विकास है, धरातल पर वो विकास नहीं है तृप्ति। और ये कहना चाहेंगे हम, जब हम खुद आ रहे थे यहाँ से तो हमने एक चीज तो जरूर नोट करी, उस चीज पर भी बात करना जरूर चाहेंगे। सड़कों की स्थिति थोड़ी ठीक नहीं है, जल भराव की समस्या यहाँ पर है। बात ये कर रहे हैं कि व्यक्ति विशेष की वजह से हार गई सीट कांग्रेस। 2008 में कांग्रेस थी और 1980 के इलेक्शन के बाद 4 बार कांग्रेस और 3 बार भाजपा जीती है। रेशो भाजपा का ज्यादा कम था, लेकिन पिछले 20 सालों में ऐसा क्या हुआ कि 3 बार लगातार भाजपा आई, बीच में सिर्फ 2008 में कांग्रेस इस सीट को जीत पाई। लेकिन जातीय समीकरण को लेके था, नाम पर चुनाव था, व्यक्ति विशेष को लेकर चुनाव था, क्योंकि ये भी कहा गया कि अगर टिकट बदला जाएगा तो हो सकता है कि इस बार कांग्रेस को फायदा हो। लेकिन मुद्दों पे बात कीजिए कि भाजपा विधायक ने यहाँ पर काम कितना कराया है। साफ कह रहे हैं कांग्रेस वाले ये कि शहर के बीच में जाके देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि वाकई काम हुआ है या नहीं हुआ है।
बिल्कुल, यहाँ पर सवाल स्थानीय मुद्दों को लेकर ही किया जाएगा। राजनीतिक जो बातें हैं, कौन कितनी बार जीता और कितनी बार हारा, एक बार हमने कर लिया, लेकिन यहाँ पर बात कर लेते हैं यहाँ के कामों को लेकर। हम खुद, हमारी जब टीम यहाँ आ रही थी तो इतनी गंदी सड़कें हैं वो हमने खुद नहीं देखी, तो उसका कारण क्या है, क्यों काम नहीं करवाया भाजपा ने?
लगातार काम चल रहा था। हमारे जो पीपीपी योजना के थ्रू ये जो शहरी में जो हाईवे चल रहा है, इसका काम लगातार चल रहा था, लेकिन बारिश के कारण ये काम थोड़ा सा अवरुद्ध हो रखा है। बाकी मकराना शहर से बाहर निकलते हुए सड़कें की स्थिति एकदम सही है और चारों तरफ हाईवे के आसार बने हुए हैं और है। यहाँ से कुचामन से खाटू ले लो, मकराना से नागौर ले लो, इधर विद्यार्थ से परबतसर की साइड में ले लो, चारों तरफ से हाईवे है, सड़कों की कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं है।
जल भराव की जो दिक्कत है वो भी मुझे नजर आई, जल भराव की थोड़ी सी समस्या थी, क्या कहेंगे उसके बारे में, क्यों निजात नहीं पा रहे यहाँ के लोग इस तकलीफ से?
मकराना एक्चुअल में क्या कटोरी नुमा है, बीच के अंदर खड्डा है और चारों तरफ से हाई ऊंचाई में पत्थर का बिजनेस यहाँ पे ज़्यादा है। अच्छा, जहाँ तक मकराना की सड़कों की बात चल रही थी, मैं आपको बता दूँ कि नगर परिषद, ये जो मकराना की जो सड़कें आ रही है वो नगर परिषद के अंडर में आ रही है और नगर परिषद कोई भी काम नहीं करी है क्योंकि कांग्रेस की है।
बाहर में जहाँ पे गाँव में आप जाइए, कहीं पे भी जाइए, बहुत अच्छा सड़कों का काम हुआ है।
चाहे वो कांग्रेस का विधायक आए या भाजपा का आए, किसी को भी मौका मिले, लेकिन विकास तो होना चाहिए ना। मकराना में विकास कहाँ है?
मकराना में भाजपा सरकार में विकास हुआ, भरपूर विकास हुआ, लेकिन अभी 5 साल की वजह से आज मकराना की हालत खस्ता हो रही है। पूरे मकराना के अंदर पानी का भराव, पूरे 5 साल के अंदर ये हालत रहे कि बच्चों की छुट्टियां करनी पड़ी और हाई कोर्ट के अंदर दूसरी जगह कोर्ट लगानी पड़ी। ये 5 साल के अंदर यहाँ के नगर निगम होने की वजह से यहाँ हर बार कांग्रेस का बहुमत होता है और कोई भी यहाँ पर विकास के काम के नाम पर एक भी काम नहीं होता है, क्योंकि भ्रष्टाचार ये बार बार एक ही बार में आप यहाँ पर छानबीन कराइए, एक सड़क 10 बार 5 साल के पीरियड में बन गई, लेकिन वो कामयाब नहीं हुई। बार बार वही सड़कें बनती है, बार बार उनका बजट उठता है, इतना बजट आता है कि पूरा मकराना सौंदर्यीकरण से फैल सकता है। जो मैं 5 साल के अंदर विधायक कोटे में जो बजट नहीं आता वो नगर निगम में मकराना में आता है, लेकिन किसी प्रकार से कोई भी काम नहीं है, केवल भ्रष्टाचार और एक ही परिवार से।
आपका सवाल है, जो आपका आरोप है, उसका सीधा सीधा सवाल मैं इनसे पूछती हूँ, कांग्रेस से जरा ये पूछिए क्यों मकराना की हालत ऐसी है?
देखिए, विधायक को लेकर तो बात हो ही रही है, लेकिन राज्य सरकार की योजनाएं कितनी धरातल पर काम कर रही है, क्योंकि ये भी बात है, खबरें ये भी है कि नागौर और खिवसर के बाद मकराना ऐसा विधानसभा क्षेत्र है जहां पर विधायक कोष का पैसा कम लगाया, उसमें ही पिछड़े हैं। लेकिन उसको लेकर भी बातचीत करेंगे, राज्य सरकार की योजनाएं धरातल पर कितनी है, महंगाई को लेकर हो, इतनी योजनाएं धरातल पर वाकई काम कर रही है या नहीं कर रही?
देखो, राज्य सरकार की बात की जाए तो राज्य सरकार, हमारी राज्य सरकार जो महंगाई राहत कैंप जगह जगह हमारे मकराना के अंदर लगाया, पूरे राजस्थान के अंदर चला, उसका फ़ायदा विपक्ष ने भी लिया और पक्ष वालों ने भी लिया, क्योंकि वो सबके लिए था। और जिस तरीके से हमें देखा जाए कि कोरोना काल में जो देखा गया हमने कि लोग कैसे अपने परिवार को लेके परेशान हो रहे थे, उसके लिए सरकार ने चिरंजीवी योजना लागू की, 25 लाख का कैशलेस इलाज लागू किया हमारी सरकार ने, और 10 लाख रुपए का दुर्घटना बीमा योजना चालू किया। और बात जिस मुद्दों पे सरकार के राज्य स्तर पर की जाए तो सरकार ने कोई कसर नहीं छोड़ी पूरे राज्य के स्तर पर। और मकराना के अंदर हमने और हमारे पूरी टीम ने, कांग्रेस की सारी टीम ने हर
चलिए, कांग्रेस ने अगर काम करवाया तो ये भी जरा पूछ लेते हैं कि जो हिस्सा कांग्रेस के हित में था, कांग्रेस जिस पर काम करवा सकती थी, भाजपा आरोप लगा रही है कि उन मुद्दों पर भी काम नहीं करवाया कांग्रेस ने।
कांग्रेस ने कहाँ कह दिया काम नहीं कराया? कांग्रेस ने अभी सेकंड पेज का काम चल रहा है मैडम, जहाँ आप आए हैं वहाँ सेकंड पेज का काम चलने की वजह से खड्डे हैं। भाजपा के विधायक 10 साल सीवरेज का, भाजपा के विधायक यहाँ 10 साल से एक पैसा हमारे नगर परिषद में नहीं दिया। जो हमारे यहाँ प्रतिनिधि जाकर है, एक उन्होंने एक पैसा नहीं दिया। और हमारे यहाँ जो प्रतिनिधि है वो पैसे आने में, और अशोक जी की गहलोत की योजना की, चिरंजीवी योजना की है, जितनी तारीफ करें उतनी कम है। पूरे इंडिया में आज तारीफ हो रही है श्रीमान अशोक जी गहलोत की हो रही है, चिरंजीवी के लेके, महंगाई राहत कैंप के लेके। मैं तो ये कह रहा हूँ पूरी बहुमत के साथ कांग्रेस सरकार बनेगी। आप सड़कें के बारे में बात करना चाह रहे हैं, ये आप जिस तरफ से आप आए हैं, पेरा पेरी चक्कर से आता है, वहाँ सेकंड पेज का काम चल रहा है। आप चलो हमारे वार्ड के अंदर, शहर के अंदर 55 वार्ड है, वहाँ 40-50 वार्ड पूरा कंप्लीट काम हो रखा है, ऐतिहासिक काम हो रखा है हमारे नगर परिषद द्वारा।
चलिए मुद्दे और भी जानेंगे, लेकिन ये भी जरा पूछ लेते हैं कि आमतौर पर ये भी बात कही जाती है कि विधायक अगर भाजपा से है, क्योंकि सरकार कांग्रेस की है, तो विधायक अपनी मांगे मनवाने में सफल नहीं हो पाता। सच में वाकई कोई कारण है?
देखो पार्टियों का जो ये बीजेपी, कांग्रेस और जो भी और भी पार्टियां हैं, इनका आरोप प्रत्यारोप तो चलता रहता है। कांग्रेस बीजेपी पर आरोप लगाएगी, बीजेपी कांग्रेस पे लगाएगी, अपने अपने काम गिनाएंगे, अपनी अपनी नाकामियां गिनाएगी। आज मकराना की मांग ये है, आज रोजगार की यहाँ मकराना में कमी है। मकराना की जो हालत है वो किसी से छुपी हुई नहीं है। यहाँ पे रोजगार ले लो, विद्यालयों की ले लो आप, चाहे खेलकूद स्टेडियम हो, शिक्षा का स्तर इतना नीचा गिरा हुआ है।
देखिए सभी स्थिति की बात हो रही है तृप्ति, लेकिन ये कह सकते हैं कि अभी तक दोनों ही तरफ से बातें हमने सुनी है कि मुद्दे क्या थे ऐसे जिसको लेकर काम, क्योंकि स्थिति ऐसी है क्यों नहीं हुआ काम, क्या विधायक को उससे पैसा लगा नहीं, और अगर लगना था तो वो मांगे जब आगे रखी गई थी वो मांगे पूरी नहीं हुई। दोनों का ही मुद्दा है। कांग्रेस के हित में जो हिस्सा था उन्होंने कितना काम किया, भाजपा से विधायक यहाँ पर थे 2018 में, 5 साल कम नहीं होते अपनी परफॉर्मेंस दिखाने के लिए, काम किया जा सकता था, क्यों नहीं हुआ काम? मकराना की स्थिति क्यों वैसी की वैसी ही है, क्यों नहीं हुआ उस पर काम? सभी मुद्दों पर बात करेंगे, लेकिन ये चर्चा अभी तक चुनावी मुद्दों पर है, आगे जनता के मुद्दों पर भी बात करना अभी बाकी है।
बिल्कुल, लगातार बातचीत यहाँ पर भाजपा समर्थकों से भी हो रही है, कांग्रेस समर्थकों से भी हो रही है और ये जानने में आ रहा है कि भाई यहाँ पर काम आखिर क्यों नहीं आया, क्योंकि अगर भाजपा पर आरोप लगाती है कांग्रेस कि उन्होंने काम नहीं किया, तो यहाँ पर भाजपा कांग्रेस के ऊपर एक करारा जवाब देती है कि नगर परिषद नगर पालिका कांग्रेस की और यहाँ पर सड़कें इतनी बेहाल है, यहाँ की जो जनता है वो परेशान है क्योंकि विधायक कोष से पैसा नहीं लगा। जो बातें हैं, जो आरोप प्रत्यारोप है, वो लगातार यहाँ पर सिलसिला जारी है, लेकिन राजनीतिक बातें हमने अब तक कर ली, उन मुद्दों को हमने जान लिया कि सरकार क्यों नहीं आई, क्या कमी रह गई, क्या लूप होल्स रहे। लेकिन अब बात करेंगे यहाँ के आमजन के लिए, जो कि एक उद्देश्य है फर्स्ट इंडिया का ग्राउंड जीरो पर आने का, कि यहाँ का आमजन आखिर क्यों तकलीफ में है, कौन से ऐसे मुद्दे हैं जिसको लेकर परेशान है, और वो मुद्दे हम हमारे दर्शकों तक और आगे बैठी सरकारों तक भी बताएंगे, लेकिन एक छोटे से ब्रेक के बाद।
ब्रेक के बाद आप सभी का स्वागत है। लगातार वो मुद्दे हम जान रहे थे makrana vidhansabha सीट कर कि जिस पर काम कितने हुए, जनता ने कितने राहत वाले काम किए और जनता आहत अभी तक कितनी है, कौन से ऐसे मुद्दे हैं, क्योंकि विधानसभा चुनाव कुछ ही दिनों में कह सकते हैं काउंटडाउन शुरू हो चुका है। सभी के मन में एक ही सवाल, राजस्थान में सरकार किसकी बनेगी, और उसी के लिए जरूरी हो जाता है चुनावी रिपोर्ट कार्ड एमएलए का खंगालना कि एमएलए ने यहाँ पर कितना काम किया, विधायक कोष से पैसा लगा नहीं लगा, मांगे आगे मानी गई नहीं गई, राज्य सरकार की योजनाएं धरातल पर कितनी है, घोषणाएं तो हो जाती है लेकिन धरातल पर वाकई उनका एक कह सकते हैं कि होती कितनी है, वो काम कितनी करती है, उनको लेकर भी बातचीत है।
अभी तक बात चुनावी मुद्दों पर हो रही थी, चुनावी समीकरण पे हो रही थी, लेकिन अब बात उन पर होगी। राजनीतिक पार्टियों से ऊपर उठकर किसी भी पार्टी से विधायक आए आगे 2023 में कहीं से भी चुना जाए, सरकार कांग्रेस की हो, बीजेपी की हो या कोई और हो, लेकिन जनता के जो मुद्दे हैं वो कौन से हैं। makrana vidhansabha सीट की बात करेंगे कि कौन से मुद्दे हैं जिसको लेकर काम होना चाहिए, क्या चाहती है मकराना की जनता, उसको लेकर बात।
बिल्कुल, यहाँ पर बात अब तक राजनीतिक मुद्दों को लेकर की गई थी, लेकिन अब बात करेंगे यहाँ का आमजन आखिर क्या चाहता है। सही कहा डिम्पल आपने, यहाँ पर विधायक कोई भी आए, 2023 में कोई भी पार्टी आ गया है, किसी का भी विधायक बने, लेकिन यहाँ पर वो मुद्दे क्लियर होने चाहिए जिन पर काम अब तक अधूरे हैं। भाजपा आई, कांग्रेस आई, लेकिन वो काम कौन से रह गए जो अब तक नहीं हुए और अब जरूर होने चाहिए। तो चलिए शुरुआत करती हूँ मैं, आप मुझे बताइए कि यहाँ पर ऐसे कौन से मुद्दे हैं जिसको लेकर काम होना बेहद जरूरी है।
मैं बहुजन मुक्ति पार्टी से उम्मीदवार भी हूँ और मैं ये संविधान इसलिए लाया हूँ कि इसमें हमें बहुत सारे अधिकार मिले हैं, अभिव्यक्ति की आज़ादी भी है, लेकिन अभिव्यक्ति की आज़ादी का मतलब ये नहीं कि हम किसी का अपमान करें। यहाँ की मूलभूत, मुझे गर्व है, मैं मकराना का हूँ, मार्बल की यहाँ रोडें होनी चाहिए थी, लेकिन दुर्भाग्य है कि हम सब ने मिलके, सब राजनेताओं ने मिलके इस मकराना को मार दिया, ये मुझे दुख है। लेकिन अब आप विकास की बात करते हो, न मैं कांग्रेस की आलोचना करूंगा न भाजपा की आलोचना करूंगा, लेकिन आप जब शहर में घुसे तो जिस शहर का चेहरा ही खराब हो, डंपिंग यार्ड वहाँ आप कुचामन में प्रवेश करते हो वहाँ है, हमारा गेट द्वार नहीं है, हमें जू बना दिया गया रामनिवास गार्डन कि हमें टोल देना पड़ेगा मकराना से आने के लिए और जाने के लिए। हमारे यहाँ सब्जी मंडी नहीं है मकराना में, यहाँ मीट की मंडी नहीं है, न उचित उनकी रेटें हैं, यहाँ स्कूलें नहीं है, यहाँ कॉलेजें नहीं है। दुर्भाग्य रहा कि ये विश्व प्रसिद्ध नगरी होते हुए भी 75 साल में उपेक्षा का शिकार रही।
क्या कहेंगे, यहाँ का आमजन किन तकलीफों में है, कौन सा ऐसा मुद्दा है जिसको लेकर वो परेशान है और काम होना चाहिए?
उनको कई बार मूलभूत सुविधाएं होती है वो नहीं मिल पाती है।
मकराना के आमजन को मूलभूत सुविधाएं ही नहीं मिल रही हैं। चलिए, और अगर यहाँ पर जानना चाहें तो जानेंगे कि वो दो लाइन में वो मुद्दे जिसको लेकर यहाँ पर काम होना चाहिए, जैसा कि उन्होंने कहा मूलभूत सुविधाएं नहीं है, कौन से ऐसे काम है जो यहाँ पर नहीं हुए अभी तक?
मैं ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन का अध्यक्ष हूँ, महिपाल सिंह राजपुरोहित। ये ऐतिहासिक मंडी थी, यहाँ ट्रांसपोर्ट नगर सबसे पहले बनना चाहिए था, जो आज तक बना। हमारे बराबर पैरेलल मंडी किशनगढ़, जहाँ राजस्थान का सबसे खूबसूरत और विधिवत ट्रांसपोर्ट नगर बन रहा है। दूसरी बात, ये वर्तमान में जो भ्रष्टाचार हमने देखा है, मैं 55 साल की उम्र, 57 साल की उम्र है मेरी, ऐसा भ्रष्टाचार हमने तो इतिहास में ही नहीं देखा। यहाँ ओवरलोड गाड़ियाँ चलती है।
हमारा सबसे बड़ा मुद्दा तो रॉयल्टी का मुद्दा है, मजदूरों की सुरक्षा का मुद्दा है, मजदूरों के लिए चिकित्सा उनके मतलब जो है काफ़ी बड़ी समस्या है, उस पर थोड़ा बहुत ध्यान देना चाहिए।
चलिए, क्या कहेंगे, एक लाइन में जवाब चाहती हूँ कि कौन सा ऐसा मुद्दा जिसको लेकर काम हो।
मैं तो बिजनेसमैन ना जो कि रॉयल्टी की समस्या है, आज मकरानो पिछड़े नहीं पूरा विश्व पटल पर छायड़ो है।
यहाँ मजदूरों के लिए कुछ नहीं है, मजदूर बहुत परेशान है, काम करके यहाँ से पैसे कमा के किशनगढ़ है, आंध्रा है, फांद्रा सब लगाते हैं। यहाँ के अगर कटर 20 कटर यहाँ होते हैं तो यहाँ के मजदूर लेवल के सब मजदूर कमा के खाते हैं।
सबसे बड़ा मुद्दा ये है, कांग्रेस गवर्नमेंट हो चाहे भाजपा गवर्नमेंट हो, यहाँ का जो मजदूर है उसको निर्माण मजदूर की श्रेणी के अंदर जोड़ा जाए। मकराना का कोई भी खनन के अंदर मजदूर कर रहा है उसको निर्माण मजदूर के श्रेणी में नहीं जोड़ा गया है, तो ये एक बहुत बड़ा मुद्दा। रॉयल्टी और
चलिए, अगर आपसे जानना चाहें तो ऐसा कोई मुद्दा जिसको लेकर चाहे तो भाजपा का विधायक आए या कांग्रेस का विधायक आए, लेकिन जो भी विधायक आए वो काम जरूर करे, कोई ऐसा मुद्दा?
अगर भाजपा का विधायक आएगा तो हम यही उम्मीद करते हैं होगा काम। रॉयल्टी का सबसे बड़ा मुद्दा इसलिए है कि लोग अपने परचेज करते हैं तो माल के पैसे दे सकते हैं। जैसे ही रॉयल्टी का मामला आता है, क्योंकि किशनगढ़ वगैरह कहीं पे भी नहीं है, तो उनको लगता है कि हमारे यहाँ पक्षपात होता है। और रॉयल्टी के अंदर कांग्रेस सरकार के आने के बाद में अभी जो मलबे पे कभी भी रॉयल्टी नहीं लगी भाजपा सरकार के अंदर, उस पर भी रॉयल्टी लग गई।
पत्थर के लिए इतना विश्व प्रसिद्ध नगरी होने के बावजूद भी यहाँ पर काम नहीं हुआ, क्यों नहीं हुआ उसको लेकर भी बात करते हैं, लेकिन अब उन मुद्दों को बताइए जिन मुद्दों को लेकर होना चाहिए काम।
यहाँ पर सबसे बड़ा काम जो महिला सशक्तिकरण का है, जिसमें हमारी सरकार ने ये एक जो कॉलेज खोला है, लेकिन महिला के लिए मैं सरकार से भी मांग करता हूँ और आने वाले समय में भी हम ये लोग चाहते हैं कि महिला सशक्तिकरण को ध्यान देते हुए या महिला महाविद्यालय खोला जाए, ताकि महिलाएं आगे बढ़े और इस शहर के विकास के लिए उनका योगदान हो।
देखिए, कॉलेज की बात कही थी, और ऐसा कौन सा मुद्दा जिसको लेकर काम होना चाहिए मकराना में?
महिलाओं का तो काम यही है, जैसे महिला है अभी जो बेरोजगार महिलाएं बहुत सारी होती है।
चलिए, बेरोजगारी को लेकर काम होना चाहिए, कौन सा मुद्दा जिसको लेकर काम होना चाहिए?
मकराना के अंदर जो मकराना क्षेत्र है, विशेषकर खनन क्षेत्र है, यहाँ का सबसे बड़ा मुद्दा ये है कि यहाँ के आसपास के जो आसपास 50 किलोमीटर का पेरीफेरी एरिया है, वहाँ के मजदूर लोग, यहाँ के स्थानीय लोग, सभी लोग मार्बल से जुड़े हुए हैं। तो मकराना खनन क्षेत्र में विशेष खनन नीति लागू होने की मांग बरसों पुरानी हमारी रही है। उस मांग को कोई भी विधायक आए, उस मांग को पूरा किया जाना चाहिए और मकराना को विशेष।
चलिए, यही हमारा उद्देश्य है कि ऐसे मुद्दे सामने आए। कौन सा मुद्दा जिसको लेकर काम होना चाहिए?
रॉयल्टी का मुद्दा ज़्यादा पेचीदा है और जीएसटी 18% है, सबसे ज़्यादा पेचीदा मुद्दा।
चिकित्सा के क्षेत्र में मकराना बहुत पिछड़ा हुआ है, क्योंकि आज अगर किसी महिला के डिलीवरी होना हो, अगर सिजेरियन डिलीवरी उसको कुचामन या अजमेर रेफर होना पड़ता है। तो मैं निवेदन चाहूँगा आने वाले विधायक को और राज्य सरकार से कि आगामी जो भी विधायक बने वो चिकित्सा क्षेत्र में विशेष अपना ध्यान दे करके और मकराना को पल दे।
चलिए, मुद्दे और बताइए, कौन से मुद्दे जिनको लेकर काम?
मकराना में विकास इसलिए नहीं होता कि यहाँ 15-20 सालों में एमएलए जो आ रहे हैं अयोग्य और 8वीं 9वीं पास आ रहे हैं, और नगर परिषद में इसलिए विकास नहीं होता कि वहाँ परिवारवाद और सगा संबंधीवाद हावी है, इसलिए विकास नहीं होता।
चलिए, मुद्दे बताइए जिसको लेकर काम हो।
शिक्षा के नाम पर अभी अभी यहाँ पे एक प्राइवेट कॉलेज खुला है जो भी 3 कमरों में चलता है। शिक्षा के नाम पर यहाँ पे जीरो है। प्राइवेट जो सरकारी स्कूलों की हालत है वो तो बहुत ही दयनीय है।
शिक्षा को लेकर काम होना चाहिए, मुद्दे बताइए जिसको लेकर काम।
सबसे बड़ा शिक्षा का है हमारा तो हम।
ना तो यहाँ पे कोई रोजगार मिला, ना मजदूरों के पीएफ की व्यवस्था है, ना उनकी कोई सुरक्षा की व्यवस्था है, ना यहाँ पर कोई स्कूल है, यहाँ पर ना कोई खेल ग्राउंड है, और यहाँ पे रोजगार की स्थिति तो इस कदर खत्म हो चुकी है।
सड़कों की हालत दयनीय है, शिक्षा की हालत सड़कों से ज़्यादा ख़राब है और चिकित्सा की हालत गाँवों में makrana vidhansabha में कहीं भी
अभी मंडी को लेकर बात कर रहे थे, मंडियां नहीं है यहाँ पर, उसको लेकर क्या कहना है?
हाँ तो मंडियाँ नहीं है। एक्चुअली में इन्होंने यहाँ पे आज तक कोई विकसित मंडियाँ नहीं की। और रॉयल्टी की बात है तो रॉयल्टी का मुद्दा भी है कि भाई रॉयल्टी ज़्यादा लग रही है इसलिए मंडी पिछड़ रही है।
शिक्षा के क्षेत्र में कार्य होना चाहिए। कॉलेज, ट्रॉमा सेंटर जैसे रॉयल्टी जैसे मुद्दे, ऐसे काफ़ी मुद्दे हैं जो मकराना को विकास की गति दे सकते हैं, मकराना को आगे बढ़ा सकते हैं। सड़क और नाली निर्माण ऐसे तो हर कोई कर सकता है, ये सरपंच या प्रधान भी कर सकता है, एमएलए के तो जनरल बातें हैं। लेकिन जब शिक्षा के क्षेत्र में अगर मकराना आगे बढ़ेगा तो ये मान के चलिए मकराना के सारा सिस्टम सही हो जाएगा।
मैडम 8000 करोड़ रेवेन्यू आता है।
देखिए, कह सकते हैं तृप्ति, शिक्षा सबसे महत्वपूर्ण चीज है कि शिक्षा को लेकर काम हो। तमाम चीजें यहाँ पर और भी ऐसे मुद्दे हैं जिसको लेकर काम होना चाहिए। मुद्दे कई सामने आए कि मकराना की जो स्थिति हो सकती थी वो किसी भी पार्टी ने चाहता, और बात हमने पहले भी की थी, कोई चाहता है तो काम करवा भी सकता है। क्यों इसको इतना पिछड़ा हुआ कर रखा है मकराना की? अगर विश्व प्रसिद्ध है अपने पत्थर के लिए तो जगह वैसी दिखनी भी चाहिए, विकास उनका होना चाहिए। शिक्षा, पानी, बिजली और भी जो मूलभूत सुविधाएं उनको लेकर भी काम हो। और यहाँ पर स्कूल कॉलेज को लेकर है, चिकित्सा सेवाओं की बात करी, जो बदहाल स्थिति है उन पर काम हो। कहीं का भी विकास तभी संभव है। मकराना विधानसभा के मुद्दे भी हैं जो आगे सरकार तक भी पहुंचेंगे, पार्टी कोई भी आए, विधायक कोई भी आए, लेकिन ये वो मुद्दे जरूर है जो आमजन के मुंह से निकले हैं और इन मुद्दों पर आगे काम हो।
विधायक कोई भी आए, किसी भी पार्टी से आए या अभी कोई भी विधायक हो, लेकिन आगे कौन से काम होने ज़रूरी है वो सारी बातें हमने यहाँ पर जानी। और ये सुखद तस्वीर ही है कि यहाँ के जो लोग हैं वो अपना पद छोड़कर वो मुद्दे बता रहे हैं जिस पर काम होना चाहिए, जो ज़रूरी है, जो वहाँ बैठी सरकारों को भी पता चले कि मकराना इतनी अच्छी जगह होने के बावजूद क्यों इतना पिछड़ा हुआ है। 2023 में कोई भी आए लेकिन इन सारे मुद्दों को हल कर देना चाहिए। जो ये समस्याएं यहाँ की आमजन झेल रहा है वो समस्याएं ज़रूर खत्म हो जानी चाहिए। तो जो ये उद्देश्य था फर्स्ट इंडिया का ग्राउंड जीरो पर आने का, कहीं ना कहीं पूरा हो रहा है, क्योंकि चुनावी गणित के साथ साथ वो स्थानीय मुद्दे भी हम हमारे दर्शकों को बता रहे हैं। तो डिम्पल, ऐसा करते हैं कि इस विधानसभा का सफर जो है वो यहीं खत्म करता है, बढ़ते हैं आगे की ओर। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाजत, नमस्कार।
नमस्कार।